Hello and welcome back everyone. स्वागत है आप सबका एक बार फिर से अमेजिंग शॉर्ट ट्रिक की सीरीज में for NEET and JEE main entrance examination, जहां पे यार हम सॉल्व कर रहे हैं क्लास 11th class 12th के most important type of problem की बाय यूजिंग अमेजिंग टेक्निक्स। मतलब शॉर्ट ट्रिक्स मानो आप कुछ भी मान लो यार, shortest way to solve the numerical problem आप मान लो। और यार इस सीरीज को आप कंप्लीटली उम्मीद कर रहा हूँ फॉलो कर रहे होंगे, इसका इस चीज़ को एंजॉय आप कर रहे होंगे, इसको सीख रहे होंगे, इसको अप्लाई आप कर रहे होंगे तो सॉल्व the numerical problem. क्योंकि यार कॉम्पिटिटिव एग्जाम में देखो आप सबको पता है कि किसी भी न्यूमेरिकल को फ्रैक्शन ऑफ सेकंड में सॉल्व करने का क्या मतलब होता है और वो कितना ज़्यादा बेनिफिट आपको during the competitive exam आपको देने वाला है। जब आप उसको अटेम्प्ट कर रहे होते हैं तो एक बच्चा वो होता है कि जो बहुत जल्दी क्वेश्चन को सॉल्व करके आ जाता है, एक बच्चा वो होता है जो क्वेश्चन को सॉल्व करने में 1 मिनट 2 मिनट 3 मिनट इतना लॉन्ग टाइम ले लेता है, तो कहीं ना कहीं उससे क्वेश्चन छूट जाते हैं एग्जाम में। तो अगर आप अपने आप को स्ट्रॉन्ग बनाना चाहते हो concept wise as well as आप सॉल्व करना चाहते हो न्यूमेरिकल को बहुत फास्ट, ट्रिक्स वाइज भी आप स्ट्रॉन्ग बनना चाहते हैं, तो ये सीरीज, ये चैनल आप ही के वास्ते है एंड लॉट ऑफ आपकी हेल्प करेगा जब तक आपका एग्जाम बच्चों नहीं हो जाता। हमने आपसे वादा किया है बहुत ज़्यादा आपको अमेजिंगली हम क्वेश्चंस यहाँ पे कराने वाले हैं, बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस हम सॉल्व करने वाले हैं शॉर्ट ट्रिक के थ्रू, और मैक्सिमम क्वेश्चन हम कोशिश करेंगे हमारे एग्जाम में एज it is आएंगे और हम सॉल्व करके आएंगे और अपना स्कोर इंप्रूव करेंगे, सबसे इंपॉर्टेंट बात है। और इंडिया में बच्चों का जो फिजिक्स का एक डर होता है उनके अंदर, उसको हमने खत्म करना है, उसको हमने कम करना है, एकदम खत्म कर देना है, राइट। बस इसको आप फॉलो करते रहना, बहुत अमेजिंग कंटेंट आपको इस चैनल पर मिलेगा। प्योरली NEET और JEE एंट्रेंस एग्जाम को ध्यान में रखते हुए जो बच्चे 11th class में 12th class में ड्रॉपर है, आप सबके लिए ऑसम है ये कॉन्सेप्ट बच्चों, राइट। तो चलो आज एक बेहतरीन से न्यूमेरिकल की मैं डिस्कशन करना हूँ। JEE मेन में इस टाइप का क्वेश्चन ऑलरेडी आ चुका है, तो NEET के लिए भी बहुत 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 अमेजिंग है। तो देखो जैसे कि आपको बताया, सबसे पहले इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करेंगे बाय यूजिंग the concept, क्योंकि वो भी जरूरी है आपके वास्ते। और उसके बाद फास्टेस्ट टेक्निक जो मैं सिखाने वाला हूँ टू क्रैक this problem, वो भी हम देखने वाले हैं कि यार उस तरीके से ईजिली भी कैसे अप्रोच कर सकते हो, क्योंकि देखो हमारा माइंड है, जैसे हम उसको मैसेज देंगे वैसे ही वो अडॉप्ट कर लेगा। आप उसको मैसेज नहीं दोगे कि इसका दूसरे करने का तरीका होता भी कि नहीं है। अगर आपको कहीं से एक सॉल्यूशन मिल जाता है, आप उसको फॉलो कर लेते, क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं। आप सोचते ही नहीं कि क्या और तरीके से भी क्वेश्चन हो सकता है, क्या हम डायरेक्ट अप्रोच लगा सकते हैं? यस, ये भी सोचना है बच्चों, ठीक है। तो क्वेश्चन में बोला है चार्ज ऑफ 20 माइक्रोकूलम, जल्दी से रीड कर लेता हूं। सबसे पहले आप देख लो, उसका डेटा नोट कर लेगा क्वेश्चन को पढ़ने के बाद, और आराम से प्यार से रीड करना जिससे क्वेश्चन आपको समझ में आ जाए, तब मजा आएगा क्वेश्चन को हैंडल करने में, ठीक है। तो अमेजिंग जर्नी के लिए आप तैयार हो जाएं। उसने बोला है a charge 20 microcoulomb is given to the one plate and the charge 10 microcoulomb given to the another plate of a parallel plate capacitor. अच्छा सर ये तो पैरेलल प्लेट कैपेसिटर, यस। तो let's see एक प्लेट ये है, दूसरी प्लेट आपके पास ये है, तो इस पे चार्ज है कुछ Q1 और इस पे चार्ज है कुछ Q2, दो प्लेटें आपके पास 1 and 2, right. So charge उसको दे रखा है आपको, ठीक है जी। पैरेलल प्लेट कैपेसिटर है और इसका जो एरिया है 100 सेंटीमीटर स्क्वायर है, यानी ये जो प्लेटें हैं कुछ इस तरीके से आप इनको मान सकते हैं, जो प्लेटें आपको दे रखी है, ठीक है। और ये जो इनका एरिया है, है ना, एरिया आपको प्लेटों को दे रखा है 100 ऑफ सेंटीमीटर स्क्वायर, और दोनों प्लेट के बीच के कुछ ना कुछ डिस्टेंस होगी, 100% होगी। तो डिस्टेंस कितनी दे रखी है सर, दोनों प्लेट के बीच की डिस्टेंस बच्चों आपको दे रखी है 8.85 सेंटीमीटर। उत्तरी 8.85 सेंटीमीटर, यस। तो देखो सबसे पहले इसको हम करेंगे, ठीक है, एक्चुअल कंसेप्ट क्या है इसका, है ना, कंसेप्ट वाइज करेंगे, वो भी बता दूं आपको, याद दिला दूं, चूज आपने करना, फिर कैसे करना, कंसेप्ट भी आना चाहिए, बहुत जरूरी है। शॉर्ट ट्रिक तो मैं ऑब्वियसली आपको सिखाने वाला हूं, ठीक है। तो क्वेश्चन पढ़ लिया हमने, बढ़िया। तो Q1 charge कितना दे रखा है सर, 20 माइक्रोकुलम, और Q2 कितना दे रखा है, 10 माइक्रोकुलम। अब यार एक चीज आप बहुत अमेजिंगली देखो, उसमें पूछा क्या गया, उसने बोला determine the potential difference between the plates. उत्तरी इन दोनों प्लेट के बीच में कितना पोटेंशियल डिफरेंस होगा भाई, ये प्लेट 1 है, ये 2 है, तो इन दोनों के बीच में जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा वो कैलकुलेट करो। यार बहुत क्लियरली क्वेश्चन में जो प्रॉब्लम है ना, इस क्वेश्चन में जो प्रॉब्लम है वो क्या है कि बेसिकली यहाँ पे पोटेंशियल डिफरेंस आपको बनाना पड़ेगा, डिफरेंस बनाना पड़ेगा, एक प्लेट को हाई पोटेंशियल बनाना पड़ेगा, एक को लो पोटेंशियल पे अपोजिटिवली लाना पड़ेगा, तभी तो बनेगी बात। इस क्वेश्चन में सबसे खास बात क्या है बच्चों, अगर आप ध्यान से देख पा रहे होंगे, जब आपने कैपेसिटर पढ़ा होगा तो आपने पढ़ा होगा एक प्लेट दूसरी प्लेट, इस पे देते थे हम पॉजिटिव चार्ज और इस पे देते थे हम नेगेटिव चार्ज, इस पे प्लस क्यू दिया है तो उस पे minus Q, equal and opposite, याद आया कैपेसिटर बनाने के लिए। लेकिन यहां इस क्वेश्चन में दोनों चार्ज पॉजिटिव दे रखे हैं और अनइक्वल दे रखे हैं, दोनों ही पॉजिटिव दोनों ही अनइक्वल, तो पंगा हो गया बॉस। यही इस क्वेश्चन की मोस्ट इंपॉर्टेंस है, राइट, कि यार ये बेहतरीन क्वेश्चन माने जाते हैं आपके एग्जाम में, जबकि कंडीशन कैपेसिटर बनाने की थी प्लस माइनस चार्ज होना चाहिए, तब इनके बीच में पोटेंशियल डिफरेंस हम आराम से निकालते थे, Q equal to CV से, और V आ जाता आपका Q by C, जब दोनों पे इक्वल एंड अपोजिट चार्ज होता था, तो आराम से निकाल सकते हैं हम, हमारा क्या जा रहा है, है कि नहीं। लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम आ गई, आप बहुत क्लियरली देखिए दोनों चार्ज पॉजिटिव और अनइक्वल है, तो यहाँ पे charge Q1 is greater than Q2 है, तो बच्चों charge Q1 is greater than Q2 है और ये पॉजिटिव है, मतलब सिमिलर भी है, जबकि ये तो इक्वल एंड अपोजिट होने चाहिए थे। अब क्या करेंगे, देखो भाई कंसेप्ट क्या बोलता है इसका लॉन्ग मेथड, कि सबसे पहले दोनों प्लेट पर आपको इक्वल एंड अपोजिट चार्ज बनाना पड़ेगा। तो तरीका क्या है, तब क्वेश्चन सॉल्व होगा, इसी फॉर्मूले से होगा हालांकि, ठीक है, लेकिन हमें दोनों पे चार्ज निकालना पड़ेगा पहले इक्वल एंड अपोजिट। सी हम निकाल सकते हैं क्योंकि पैरेलल प्लेट कैपेसिटर है और एरिया भी दे रखा है और डी भी दे रखी है, वो हम निकाल लेंगे। सी कैसे निकालेंगे सर, सी निकालेंगे epsilon naught A by D से, ठीक है, क्योंकि इनके बीच में एरिया है तो एप्सिलॉन not ही ले लेंगे, एरिया भी दे रखा है डी भी दे रखा है, उसकी कोई टेंशन ही नहीं है, ठीक है भाई। लेकिन जो पहली प्लेट है और दूसरी प्लेट है, पहली प्लेट पे चार्ज है Q1, तो इसको इक्वल डिवाइड करेंगे पहले, इस साइड में भी इस साइड में भी, तो इधर भी चार्ज आ जाएगा Q1/2 और इधर भी चार्ज आ जाएगा Q1/2 और पॉजिटिव। इस पे भी चार्ज है Q2 10 microcoulomb, तो हाफ इधर Q2/2 इधर आ जाएगा और इस साइड में अंदर की साइड में Q2/2 आ जाएगा। ये प्रोसेस है। तो मतलब इस पे अंदर की साइड में चार्ज हम इनसाइड वाला लेते थे, याद करो कैपेसिटर के अंदर वाली प्लेट पे जो चार्ज होगा अंदर वाले फेस पे वो लेते थे हम, राइट।
तो ये इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होगा Q1/2 और इस पे भी इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होगा। ये कंसेप्ट बता रहा हूँ मैं कैसे सॉल्व करना होता है Q/2। लेकिन अभी भी इस पे अलग चार्ज है, इस पे अलग है। जैसे यहाँ पे 20 है ना, तो 10 इधर 10 इधर, यहाँ पे आ गया 5 इधर 5 इधर। अभी भी इधर 10 है अंदर और इधर, मतलब इसको आप 10 मान सकते हो और इसको आप 5 मान सकते हो। तो फिर हम क्या करेंगे, इस प्लेट के अंदर जो चार्ज है ये 10, ये इंड्यूस हो जाएगा इसके ऊपर, यानी यहाँ माइनस अपोजिट चार्ज इंड्यूस हो जाएगा। पहले से कितना है 5, अब कितना आ गया -10। वैसे ही यहां पे भी करेंगे, इसका 5 वाला सेकंड का इधर इंड्यूस हो जाएगा माइनस माइनस माइनस, पहले से है 10 अब आ गया 5, लेकिन 5 आया नेगेटिव में, जैसे यहाँ 10 गया नेगेटिव में, मतलब आप ये कह सकते हैं कि इधर -Q2 by आ गया, इधर -Q1/2 आ गया। फिर हम कुछ ऐसा करेंगे कि ये इक्वल हो जाए दोनों पे। अगर आप अब नेट चार्ज देखोगे, इसके इनसाइड नेट चार्ज कितना है Q1 पे, अब नेट चार्ज कितना है Q1 पे, Q1 dash मान लो आप इसको, ठीक है, कितना है देखो Q1/2 पहले से था, यहां से इंड्यूस होके आया प्लस -Q2/2, ठीक है, तो ये आ गया Q1 minus Q2 और बाई 2, ये चार्ज आ गया। अब बच्चों इतना ही चार्ज सेकंड प्लेट पे होना चाहिए, बट इसके अपोजिट होना चाहिए, तब जाके आप इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है, तब जाके आपका क्वेश्चन बनेगा। This is the concept. और भाई इतना टाइम अगर मैं इन्वेस्ट करूंगा तो मेरा क्वेश्चन हो तो जाएगा, ऑब्वियसली मेरे को कंसेप्ट भी आना चाहिए, बट टाइम लगेगा। This is the way, charge निकाल लेना, यहाँ पुट कर देना, आंसर आएगा। लेकिन अगर आप इस क्वेश्चन को डायरेक्ट फॉर्मूला टेक्निक से सॉल्व करें, वाह मजा आ जाएगा। मतलब ये कंडीशन याद रखनी है बस, है ना, कि दोनों प्लेटों पे अलग अलग चार्ज है, अपोजिट भी नहीं है, डी सिमिलर भी है और आपका सेम साइन का भी नहीं है, राइट। तो पोटेंशियल डिफरेंस जब भी पूछे, तो आपने ये फॉर्मूला यूज करना है। पहली प्लेट पे कितना चार्ज है माइनस दूसरी प्लेट पे डिवाइड में 2c, and this is the formula directly you can use. आपकी सारी कैलकुलेशन, ये जितना भी दिमाग आपने यहाँ पे लगाया सब कुछ बच जाएगा और आपका क्वेश्चन बहुत quickly without any error solve हो जाएगा। लेकिन एक कंडीशन यहाँ पे है कि Q1 minus Q2 ले या Q2 minus Q1 ले। दोस्तों चेक कर लेना, क्वेश्चन में गिवन होगा if Q1 is greater than Q2 तो Q1 में से Q2 को सब्ट्रैक्ट करना है, लेकिन if Q2 is greater than Q1 तो पोटेंशियल जब आप लिखेंगे बस Q2 में से Q1 को सब्ट्रैक्ट करना और आपकी बात बन जाएगी, ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत है ही नहीं। This is the direct technique to solve the problem. अब सर क्या करें, सब कुछ तो गिवन है, पुट कर दो ना, सी नहीं पता, बस सी यहां से निकालो। देखो एप्सिलॉन not 8.85 होता है बच्चों 10⁻¹² और एरिया दे रखा है 100 इंटू 10⁻⁴ हो जाएगा, क्योंकि सेंटीमीटर में मीटर में बदलना पड़ेगा, और डी डिस्टेंस दे रखी है 8.85 और सेंटीमीटर में तो -2 हो जाएगा। ये पूरा कैंसिल, ये 2 है और ये भी 2 है, ये ऊपर जाएगा 4, इससे पूरा कैंसिल, 10⁻¹² बचेगा। तो सब कुछ आ गया। और चूंकि क्वेश्चन में क्लियर है ये 20 माइक्रो है, ये 10 है, यानी Q1 is greater than Q2 है, यहाँ पे ये वाली कंडीशन है, यानी ये वाली, तो V आपका आ जाएगा यहाँ से Q1 minus Q2 direct by 2C, तो V आ जाएगा Q1 20 माइक्रो में है -10 ओवर 2 इंटू सी आ गया 10⁻¹² और ये माइक्रो में है तो 10 माइक्रो यानी 10⁻¹² ओवर यहाँ पे 2 इंटू 10⁻¹², ये हो गया बच्चों कैंसिल, तो वी आ गया आपका 5 वोल्ट। इतना पोटेंशियल डिफरेंस होगा in this particular situation between the two plates of this capacitor, and this is really amazing. कुछ मैंने कहीं पे गड़बड़ किया है, समथिंग समथिंग, सी की वैल्यू कितनी आई थी -12 बाई, और क्या दे रखा है micro, oh yes my mistake, ये -12 है और क्यू है माइक्रो, माइक्रो का मतलब -12 नहीं -6, तो ये 6 कैंसिल हो गया, -6 बचेगा, तो यहाँ पे आंसर आएगा बच्चों 5 -6 ऊपर जाके +6 होगा, इतना वोल्ट। हाँ ये थोड़ा सा आपने ध्यान देना है calculation and all, but concept कैसे है, ऐसे सॉल्व करें या ऐसे सॉल्व करें, ये रिजल्ट यहीं से आया, बट हमने पूरा प्रोसेस सॉर्ट कर दिया है। अगर हम इसको याद रखें, कंडीशन ये है क्वेश्चन की, क्वेश्चन को पढ़ने के बाद आपको ऑटोमेटिकली पता चलेगा कि किस तरीके से आपने इस कंसेप्ट का यूज करना है इस टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। अमेजिंग ना, राइट। तो यार क्वेश्चन आ चुके हैं, जब आप PYQs में देखेंगे JEE वगैरह में तो आ चुके हैं, NEET के लिए बहुत इंपॉर्टेंट, फर्दर आने के लिए आपके एग्जाम में आप ही का इंतजार कर रहा है आपका एग्जाम, इसके लिए आप कर लेंगे, ठीक है बच्चों। तो इस तरीके के लॉट ऑफ कॉन्सेप्ट आपने सीखने हैं, लॉट ऑफ टेक्निक्स आपने सीखने हैं, शॉर्ट ट्रिक आपने सीखनी है, जिससे कंसेप्ट के साथ साथ आपके अगर इस तरीके की टेक्निक भी स्ट्रॉन्ग होगी तो कॉन्फिडेंस ऑटोमेटिकली आपका हाई लेवल पे होने वाला है to crack your entrance examination. और हाँ, अगर इस टाइप की मैक्सिमम टेक्निक्स आप अपने साथ रख के उनको पढ़ना चाहते हो, उनको सीखना चाहते हो, तो हमने आपके लिए बुक बना दी है, अमेजिंग शॉर्ट ट्रिक की बुक। पहली बुक है ऐसी जिसमें केवल ना तो कोई थ्योरी है, ना कोई लेंथी कैलकुलेशन है, उसमें केवल हमने शॉर्ट ट्रिक्स डाली है। पहली ऐसी बुक इंडिया की मार्केट में, राइट बच्चों, जिसमें केवल शॉर्ट ट्रिक है, उनको अप्लाई करके न्यूमेरिकल कैसे सॉल्व करते हैं, किस तरीके से बनाई जाती है, मैं यहाँ YouTube पे भी आपको सिखा रहा हूँ और बुक भी आप ले सकते हैं जो आपके सामने होगी यार, इमेजिन करो, राइट। आप उससे पढ़ रहे होंगे, उसमें जो हमने कंसेप्ट डाले हैं, शॉर्ट ट्रिक मेथड डाले हैं, डिफरेंट अप्रोच डाले हैं, फॉर्मूला डायरेक्ट डाले हैं, उनका यूज करके आप जब क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो बहुत अमेजिंगली, बहुत फास्टेस्ट वे में आप क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। समझ गए ना? अरे यूज करके तो देखो, अल्टीमेटली आपकी हेल्प करेगी एंट्रेंस एग्जाम को, क्योंकि उसी के पर्पज से लिखी गई है और केवल हमारे चैनल के थ्रू ही मिलने वाली है। ठीक है, आप कांटेक्ट कर लेना, जाओ डिस्क्रिप्शन में और वीडियो के कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट जरूर किया करो कि सर ऐसा कुछ नया ला सकते हो, ऐसा कुछ कर सकते हो, मेरे को सजेस्ट कर सकते हो, या आपकी कोई क्वेरी जो आपके माइंड में आपको कोई क्वेश्चन मेरे को सेंड कर सकते हो। समटाइम हो सकता है मेरे माइंड से स्किप कर गया, मेरे को दोबारा याद दिला दो कि सर मैंने आपको क्वेश्चन भेजा था, उसकी शॉर्ट ट्रिक बन सकती है क्या, मैं मेरे को सेंड कर दो, तो मैं पूरी कोशिश करूंगा आपको शॉर्ट ट्रिक बना के देने की। किसी भी तरीके के सजेशन मुझे चाहिए, कमेंट करके जरूर बताया करो वीडियो में, राइट बच्चों। और अगर आपको लगता है कि नहीं सर मेरे बेसिक कंसेप्ट भी बिल्कुल क्लियर नहीं, मैं 11th class में 12th class में ड्रॉपर हूँ, NEET और JEE मेन तो भाई हमारा जो ऑनलाइन कोर्स है ना बहुत अमेजिंग है, कंप्लीट कोर्स लो यार और अपने कंसेप्ट को यहाँ से यहाँ तक लेके जाओ, फिर फील करोगे आप फिजिक्स को कितना आसान हमने बना दिया, उसमें कितने डिफरेंट डिफरेंट टेक्निक के थ्रू हमने आपके कॉन्सेप्ट हमने क्लियर कराया, न्यूमेरिकल करने की टेक्निक्स एंड ऑल। ठीक है बच्चों, उम्मीद करता हूँ मेहनत करते रहेंगे, मोटिवेटेड रहेंगे और अपनी एनर्जी को अपनी पढ़ाई में ही इन्वेस्ट करना है जब तक आपका टारगेट आपको ना मिल जाए, आपको कोई हरा नहीं पाएगा। Okay, and all the best.